सो हे एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? माई सेल्फ तुषार एंड इस वीडियो में बात करेंगे आपके Apgar Score के बारे में, ठीक है। तो देखेंगे Apgar Score क्या होता है, इसे कब कब किया जाता है एंड इसमें क्या क्या इंडिकेटर्स होते हैं जिसमें हम बेबी को ग्रेडिंग देते हैं, ठीक है, आ, वन से टेन स्कोर के बीच में। तो सबसे पहले देख लेते हैं। So Apgar is a quick, I hope आपको दिख रहा होगा। So Apgar is a quick test performed on a baby at, ठीक है, first and fifth minute after birth. जैसे बेबी का बर्थ हुआ तो उसमें क्या करते हैं, यहाँ पे अच्छे से दिखेगा, ठीक है। तो जैसे बेबी का बर्थ हुआ तो उसमें क्या करते हैं, आ, उसके वन मिनट में एंड फिफ्थ मिनट में क्या करते हैं, उसको हम ये स्कोर लेते हैं, Apgar Score. इसमें क्या होता है कि जो वन मिनट का आपका स्कोर है, ठीक है, जो हमने वन मिनट में स्कोर हमने लिया, ये डिटरमाइन करता है किसको, how well the baby tolerated the birthing process, कि उसने जो लेबर का प्रोसेस या डिलीवरी की प्रोसेस हुई तो उसमें बेबी ने कैसे मैनेज किया उसको, तो हमें वो स्कोर से पता चल जाएगा। Next, the five minute score tells the health care, ठीक है, प्रोवाइडर क्या बताता है उसे कि the baby is doing, how well the baby is doing outside the mother's womb, कि अब बेबी बाहर आ गया है, आउटर वर्ल्ड में आ गया है, तो अब वो कैसा परफॉर्म कर रहा है, ठीक है। अब तक तो देखो अंदर था, अ, म-, मदर के अंदर, तो वो काफ़ी अच्छे से रह रहा था, अब बाहर आके उसे कैसे वो चैलेंज फेस कर रहा है, तो उस हिसाब से उसको हम लोग मार्क्स देते हैं। तो अपगार का जो फुल फॉर्म है, ठीक है, that is A P G A R. A for क्या है आपका अपीयरेंस, अपीयरेंस मतलब उसका स्किन कलर कैसा है बेबी का। देन पी फॉर पल्स, उसका हार्ट रेट कैसा है। जी से ग्रिमेंस, रिफ्लेक्स, इरिटेबिलिटी, उसकी एक्सप्रेशन कैसा है उसका बेबी का, ठीक है। आ, फिर ए है एक्टिविटी से कि उसका मसल टोन कैसा है, बेबी मूवमेंट कर रहा है क्या नहीं कर रहा है। नेक्स्ट है आर फॉर रेस्पिरेटरी एफर्ट्स, ठीक है, कि वो रेस्पिरेशन अच्छे से ले रहा है क्या नहीं ले रहा है, मतलब सांस ले रहा है क्या नहीं ले रहा है अच्छे से। तो उसमें क्या होता है कि देखो each category is scored zero to two, ठीक है। अब जैसे पांच कैटेगरीज हैं, appearance, pulse, grimace, activity and respiratory, इसमें सबको, अ, क्या है, या तो उसको आप ज़ीरो मार्क्स दोगे, या तो वन दोगे, या तो टू दोगे, तो तीन मार्क्स दे सकते हो, ज़ीरो या वन या टू, ठीक है। The higher the score the better the baby is doing, ठीक है। अगर ज़्यादा स्कोर आता है, जैसे टेन आता है, टेन आउट ऑफ टेन, तो बेबी मतलब परफेक्टली वेल है, ठीक है। एंड जैसे जैसे उसके स्कोर कम होते रहेंगे, हमें सोचना पड़ेगा कि हमें बेबी को रिससिटेट करना पड़ेगा, ठीक है। और score of ten is the highest score a newborn can score, clear. तो उसके बाद क्या होता है कि Apgar Score seven to ten, ठीक है। देखो अगर टेन है तो परफेक्ट है, सेवन से टेन है के बीच में है तो it's a normal post delivery care चाहिए उसे, सिंपल सा। और अगर स्कोर है कि फोर से सिक्स के बीच में आ रहा है तो it requires some resuscitation measures, ठीक है। उसमें जैसे हम बेबी को ऑक्सीजन मास्क लगाएंगे, उसका जो म्यूकस उसने ले लिया अंदर उसे हम लोग सक करेंगे, ठीक है। एंड अगर स्कोर ज़ीरो से थ्री है, it requires full resuscitation measures, ठीक है। उसमें हमें काफ़ी मेहनत करके बेबी को रिवाइव कराना है, ठीक है, क्योंकि बेबी का परफॉर्मेंस बहुत वीक है एंड अगर केयर नहीं करेंगे तो बहुत दिक्कत हो सकती है बाद में।
तो इसमें इंडिकेटर्स में जैसे देखा हमने A P G A R, तो इसमें क्या क्या है, हमने मार्क्स दे दिए zero one and two, and ये किस अकॉर्डिंग में देखते हैं वो देख रहे हैं चार्ट में। तो अगर बेबी का अपीयरेंस क्या है कि पूरा पेल है या ब्लू ऑल ओवर उसका बॉडी, इसका जो कलर है कॉम्प्लेक्शन, वो अगर ब्लू आ रहा है तो हम उसे ज़ीरो मार्क्स देंगे। वैसे ही अगर बेबी पिंक कलर का है लेकिन उसके जो हाथ पैर हैं वो ब्लू हैं तो उसे हम वन मार्क्स देंगे, और अगर कम्प्लीटली पिंक है तो उसे हम टू मार्क्स दे रहे हैं। क्लियर। उसके बाद पल्स की बात आती है तो पल्स में अगर एबसेंट है तो ज़ीरो, अगर उसकी पल्स हंड्रेड से नीचे है, हंड्रेड बीट्स पर मिनट, ठीक है, तो उसे हम वन मार्क्स देंगे। वैसे ही अगर हंड्रेड के ऊपर हुई तो उसे हम टू मार्क्स देंगे। नेक्स्ट है आपका ग्रीमेस। तो इसमें क्या होता है कि no response to any stimulation, ठीक है, अगर आपने उसको हल्का सा प्रिक किया या उसके नोज़ में प्रिक किया तो अगर उसने कुछ रिस्पॉन्स ही नहीं दिया उस पर तो हम उसको क्या बोलेंगे, ज़ीरो मार्क्स देंगे उसे। अगर उसमें uh, हल्का सा उसने ग्रीमेंस दिया, मतलब उसने फेशियल एक्सप्रेशन उसके हुए, ठीक है, बट वो बहुत धीरे रो रहा है या ना के बराबर रो रहा है तो उसे हम वन मार्क्स देंगे। और अगर वो अच्छे से रोता है, ठीक है, स्ट्रॉन्ग क्राई करता है, उसमें खांसता है, वो अच्छे से कफ करता है, स्नीज़ करता है, तो उसे हम टू मार्क्स देते हैं। नेक्स्ट है आपकी एक्टिविटी। अगर वो एकदम बेजान सा पड़ा है, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं बेजान से पड़ा होना, कि लिम्प है, फ्लॉपी बोल सकते हैं, या फ्लैसिड है उसका बॉडी, ठीक है, कुछ मूवमेंट नहीं कर रहा है, तो हम इसे ज़ीरो मार्क्स देंगे। वैसे ही अगर वो सम फ्लेक्शन दिखाता है, ठीक है, आर्म्स और लेग्स हल्का हल्का फ्लेक्शन दिखाता है बस, तो उसे हम वन मार्क्स देंगे। और अगर वो अच्छे से फ्लेक्स्ड है, फ्लेक्स्ड मतलब एकदम अच्छे से अपने आप को अंदर उसने हाथ कर रखे हैं, फ्लेक्शन मोमेंट, और आप उसको उसके हाथ पैर से बाहर को खींचने की कोशिश कर रहे हैं तो वो रोक रहा है उस चीज़ को, उसको बोलते हैं रेजिस्टिंग एक्सटेंशन, तो उसे हम टू मार्क्स देंगे। एंड फाइनली आपका रेस्पिरेटरी एफर्ट्स में अगर वो बिल्कुल रेस्पिरेशन नहीं कर रहा है तो उसे हम ज़ीरो मार्क्स देंगे। ऐसे ही अगर वो स्लो और इरेगुलर है, ठीक है, रुक रुक के सांस ले रहा है, क्या पता म्यूकस अंदर चला हो गया हो, तो उसे हम वन मार्क्स देंगे। एंड टू मार्क्स कम्प्लीटली अगर वो अच्छे से रो रहा है, ठीक है, एंड स्ट्रॉन्ग क्राई है उसकी, तो हम उसे इस में उसको टू मार्क्स देंगे। तो ऐसे ही अगर ये पूरा क्राइटेरिया सही है तो उसको टेन मार्क्स मिलेंगे, एंड फिर उसी हिसाब से उसको कितने मिलते हैं ज़ीरो से टेन के बीच में, ठीक है। तो ये छोटा सा टॉपिक था आपका Apgar score के ऊपर। आई होप आपको वीडियो समझ आई होगी, एंड इसमें कोई डाउट होगा तो आप कमेंट सेक्शन में नीचे पूछ सकते हैं। एंड इससे पहले मैंने रिफ्लेक्सेस वाली वीडियो भी डाली है, ठीक है, जो बेबी पे, न्यू बॉर्न बेबी पे रिफ्लेक्सेस मिलते हैं, पर उसमें एक्चुअली थोड़ा एज रेस्ट्रिक्शन आ गया है तो वो सब जगह ज़्यादा जा नहीं रही, तो उसी का मैं एक और वीडियो डाल दूँगा, ठीक है, जिसमें मैं जो बेबी के पार्ट्स हैं वो एडिट करके उसमें सिर्फ स्टिल एक फ़ोटोज़ लगा दूँगा, ठीक है।
एंड यहाँ पे एक छोटी सी चीज़ ऐड करनी थी जो मैं पहले भूल गया था बताना कि जो सारे नोट्स हैं ये आपको टेलीग्राम में मेरे चैनल में मिल जाएंगे। टेलीग्राम के मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो आपको वहाँ से जो भी फाइल डाउनलोड करनी है आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं आराम से। इसके भी जो नोट्स हैं, जैसे ये पेज है, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। एंड ऐसे ही जो अदर वीडियोज़ के मेरे नोट्स हैं वो भी सब उसी में डाल रखे हैं, तो आप उसे ज़रूर से चेकआउट कर सकते हैं।
तो आई होप आपको वीडियो समझ आ गई होगी, एंड आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करना, share करना अपने फ्रेंड्स के साथ, एंड हाँ subscribe ज़रूर कर लेना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.